हेलो एवरीवन, तो आप सभी का स्वागत है फिर से आज के इस नए वीडियो में। तो हमारा ये सीरीज चल रहा है ANCIENT HISTORY का, और इससे पहले हमने देख चुके हैं सोर्सेज ऑफ ANCIENT HISTORY। पहले वीडियो में देखा था, पहला लेक्चर हमारा था, पहला, अ, चैप्टर था। उसके बाद हमने स्टडी किया प्री हिस्टोरिकल पीरियड, जहाँ पे हमने देखा पैलेोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक और चालकोलिथिक एज के बारे में समझा। उसके बाद देखा Indus valley civilization, the first urban culture of Indian history. Then Vedic age हमने पढ़ा, जहाँ पे हमने देखा अर्ली वैदिक और, अ, अर्ली वैदिक और लेटर वैदिक में डिफरेंस समझा, ठीक है। और देन महाजनपद पढ़ा पिछले वीडियो में <clears throat> कंप्लीट किया। तो इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे चैप्टर नंबर 6, जो कि है buddhism एंड jainism के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले लेकिन अगर, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। Chapter number 6 buddhism and jainism, ठीक है। During the later Vedic period, तो हमने पढ़ा था कि लेटर, लेटर वैदिक पीरियड में क्या था, बहुत सारी बुराइयाँ आ गई थी समाज में। Approx six century, six around six and fifth century B C, लगभग, ठीक है। तो during the later Vedic period 62 different sects evolve. सिर्फ buddhism एंड jainism नहीं बल्कि इसके अलावा बा-, 62 डिफरेंट सेक्ट्स इवॉल्व हुए। आउट ऑफ देम 3 एक्सेल्ड, 3 काफ़ी आगे तक गया एंड डेवलप्ड इनटू रिलीजन, धर्म में कन्वर्ट हो गया। वो थे आजीविका, buddhism एंड jainism, ठीक है। तो इन तीनों के ओरिजिन होने का कारण क्या था, कॉजेज ऑफ ओरिजिन, क्यों डेवलप हुआ, क्यों डेवलपमेंट करना पड़ा। तो पहला कारण ये था कि expensive and complicated Vedic rituals, जो वैदिक रिचुअल्स थे वो काफ़ी महँगा हो चुका था, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो चुका था, ठीक है। तो आम लोगों के लिए बस में नहीं था कि, अ, वैदिक रिचुअल्स कंप्लीट कर सके, ठीक है। सुपर, सुपरस्टिशियस बिलीफ आ चुके थे, आ चुका था। मंत्र कंफ्यूज द पीपल, तो लोगों को काफ़ी कंफ्यूजन हो चुका था, ठीक है। अ, खासकर ब्राह्मणों का इतना ज़्यादा बोलबाला हो चुका था, जो तो लोगों के लिए काफ़ी मुश्किल हो रहा था सस्टेन करना, इतना ज़्यादा उसमें रिचुअल्स थे, रीति रिवाज बन चुका था, बिलीफ मान्यता इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी थी, तो इसको लोग काफ़ी कंफ्यूज हो चुके थे, वहाँ पे सस्टेन करना मुश्किल हो चुका था, ठीक है। The teaching of the Upanishads were highly philosophical, therefore not understood by common man. और जो उपनिषद का टीचिंग था ना वो काफ़ी फिलोसफिकल हो चुका था, तो therefore not understood by common people, तो आम जनता उसको समझ नहीं पा रही थी, ठीक है। The rigid caste system prevalent in India generated tensions in society. और जो लेटर वैदिक पीरियड के टाइम में जो कास्ट सिस्टम था वो काफ़ी रिजिड हो चुका था। हमने देखा था अर्ली वैदिक पीरियड में जो वर्णा सिस्टम था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्रा, ये जन्म के आधार पर था, सॉरी कर्म के आधार पर था, ठीक है। लेकिन बाद में लेटर वैदिक पीरियड में यह जो वर्ण सिस्टम था वो कन्वर्ट हो गया जन्म के आधा-, आधार पर और काफ़ी रिजिड हो चुका था।
ठीक है, तो इससे समाज में काफ़ी एक टेंशन देखने को मिला, मिल रहा था। The sacrificial ceremonies were also found to be too expensive. जो एक बलि देने का जो सेरेमनी था वो भी काफ़ी महँगा हो गया था और लोगों को ये कर नहीं पा रहे थे, अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे। ठीक है, वहाँ से निकलना था। Larger interest of the people want a simple, short and intelligible way to salvation for all people. तो एक लार्जर इंटरेस्ट था लोगों का कि एक सिंपल, शॉर्ट और इंटेलिजिबल तरीका हो जिससे लोग सैल्वेशन, सैल्वेशन पा सके। ठीक है, बाकी वेदों में काफ़ी जटिल लिखा रिचुअल्स था तो वो हर किसी के लिए संभव नहीं था उसको परफॉर्म करना, कर पाना। इसलिए लोग चाह रहे थे कि स्केप ढूंढ रहे थे कैसे ही कुछ ऐसा रास्ता मिले जिससे हमको कुछ आसान से करके, छोटा सा करके कुछ हमें मुक्ति मिल जाए। इस तरह कुछ कंसेप्ट डेवलप लोग सोच रहे थे। Kshatriyas had resented the domination of the priestly class, और प्रिस्टली क्लास का काफ़ी डोमिनेट हो डोमिनेशन हो चुका था ब्राह्मणों का। तो क्षत्रिय, क्षत्रिय काफ़ी वो भी काफ़ी परेशान थे। एक क्लास चल रहा था, ब्राह्मण और क्षत्रियों में भी क्लास देखने को मिला। ठीक है, तो ये था। दूसरा था desire of Vaishya to improve their social position. जो वैश्य, वैश्य लोग थे, अब ये लोग अमीर थे, पैसा बहुत था, ट्रेड वगैरह करते थे, लेकिन इनका जो सोशल स्टेटस था वो उतना इम्प्रूव नहीं हो, हो रहा था। समाज में स्थिति सिर्फ ब्राह्मणों की और क्षत्रियों की अच्छा थी। ठीक है, वैश्य, वैश्यों का उतना अच्छा सोशल पोजीशन नहीं था, तो उससे काफ़ी परेशान थे वैश्य। वो चाह रहे थे कि इनको समाज में भी बराबरी का हिस्सा मिले, अधिकार मिले। ठीक है, तो desire of Vaishya, Vaishya to improve their social position due to their increase in trade and economic prosperity because of second urbanisation. तो सेकेंड अर्बनाइजेशन हुआ था, ठीक है, महाजनपद के टाइम में। उस टाइम ट्रेड और इकोनॉमिक एक्टिविटी तो बढ़ गया, लेकिन सोशल पोजीशन इंप्रूव नहीं हो पाया वैश्य का, तो ये भी उनके अंदर एक रिसेंटमेंट था। Unrest in society due to supremacy Brahmans and the complicated Brahminical religion. तो कॉम्प्लिकेटेड ब्राह्मणिकल रिलीजन के कारण और ब्राह्मणों के सुप्रीमेसी के कारण सोसाइटी में काफ़ी अनरेस्ट फैल चुका था। ठीक है, practice of killing cows oxes became a hindrance to the new agriculture economy. और एक नया एग्रीकल्चर इकोनॉमी डेवलप हो गया था, उसमें एक हिंड्रेंस क्रिएट कर रहा था ये जो बलि देने की जो प्रथा थी गाय को। ठीक है, तो इससे क्या हो रहा था, एग्रीकल्चर काफ़ी सफ़र हो रहा था। तो ये सब कुछ कारण था इसके ओरिजिन होने का, buddhism और jainism के ओरिजिन होने के कारण में से। अब हम देखेंगे पहले buddhism के बारे में। सबसे पहले buddhism के फाउंडर कौन थे? तो फाउंडर थे सिद्धार्थ गौतम। सिद्धार्थ गौतम, जिनका बॉर्न, जिनका जन्म कब हुआ? तो बॉर्न जन्म हुआ इनका 563 BCE before common era में। क्लियर? अगर हम टीचिंग्स, टीचिंग्स की बात करें तो Buddha asked his followers to avoid the two extremes of indulgence in worldly pleasure. तो बुद्धा ने अपने फॉलोअर्स को क्या कहा कि to avoid the two extreme of indulgence in worldly pleasure and the practice of strict abstinence and asceticism. उन्होंने कहा कि भाई दो जो एक्सट्रीम पोर्शन है लाइफ का, उन दोनों को अवॉइड करना है।
ये पहला, एक तो इंटेलिजेंस इन वर्ल्डली प्लेजर, पूरी तरह से सुख सुविधा में लिप्त हो गए, पूरी तरह से एकदम भोग विलास में, भोग विलास से ग्रसित हो गए, इससे आपको दूर रहना है। दूसरा, and the practice of strict, एक हो गया एकदम स्ट्रिक्ट साधु बन गया, सब कुछ घर वर त्याग दिया, एकदम साधु बन गया, तो ये भी नहीं करना है आपको, ठीक है। तो ये दोनों एक्सट्रीम पे नहीं जाना है, आपको मध्यम मार्ग में चलना है। ये इनका टीचिंग्स था। ही एस्क्राइब्ड इंस्टेड द मध्यम मार्ग। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा मध्यम मार्ग, बीच में रहना है। That is the middle path which was to be followed, जो फॉलो करना है मध्यम मार्ग को फॉलो करना है। Shaivite deity Maheshwari with a coiled crown and chakra indicates cultural assimilation in the area. ठीक है, इसी एरिया में एक कल्चरल एसिमिलेशन क्या दिखाता है? सेवाइट डेटी महेश्वरी ये दिखाता है कि किस तरह से कल्चरली मिल चुके थे, एसिमिलेट हो चुके थे। Roots of Buddhism in past अगर हम देखें तो वेदांता, सांख्य फिलोसफी एंड उपनिषद से क्या मिलता है? Buddhism का पास्ट में रूट्स मिलता है कि यहाँ से भी निकल कर आया, वेदांतों में लिखा गया है, सांख्य फिलोसफी और उपनिषद में। तो ये सिंपल थी इंट्रोडक्शन Buddhism के बारे में। अगर हम डॉक्ट्रिन ऑफ Buddhism देखें तो Buddhism refrain from engaging in discussion about the soul and Brahma but focused on earthly concern. Buddhism जो है खुद को रिफ्रेन करते हैं from engaging in discussion about the soul, आत्मा या ब्रह्मा के बारे में डिस्कस नहीं करते हैं, but focused on earthly concern, जो यहाँ इस पृथ्वी पर जो चिंताएँ हैं उस पर बात कीजिए, आत्मा और ब्रह्मा पे बात नहीं करना है, मतलब उससे ये रिफ्रेन करते थे। ये अर्थली कंसर्न मतलब इस पृथ्वी पे जो जिंदा रहने के लिए जो चिंताएँ हैं उनके, उन पे ज़्यादा फोकस था इनका। Buddhism accepts the transmigration and imperman-, impermanence but rejects the idea of God and soul, आत्मा। ये एक्सेप्ट करते हैं ट्रांसमाइग्रेशन और इम्परमानेंस को, ठीक है, जो ट्रांसमाइग्रेशन होता है, सोल का ट्रांसफ़र होता है, उसको तो एक्सेप्ट करते हैं, but rejects the idea of God and soul, ठीक है। Emphasised the concept of karma and ahimsa, यहाँ भी कर्म और अहिंसा के कंसेप्ट पे जोर दिया गया। Oppose the prevalent varna system, जो प्रिवेलेंट वर्ण सिस्टम प्रिवेलेंट था उस टाइम, उसको अपोज किया गया इनके द्वारा, ठीक है। Buddhism asserted that the world is filled with sorrows and people suffer due to desires. तो Buddhism में ये जोर दिया गया कि जो दुनिया है फिल्ड विथ सॉरोज, दुखों से भरा हुआ है, and people suffer due to desires, और लोगों को सफ़र क्यों हो रहा है, दर्द क्यों है, पेन क्यों है, ड्यू टू डिजायर्स, इच्छाएँ। तो इच्छाएँ शोक का कारण है, ये मानना है Buddhism का। Conquering desires leads to nirvana, अगर हम अपने डिजायर्स को, अपने इच्छाओं पे जो को जीत जाते हैं तो हमें क्या मिलेगा, निर्वाणा मिलेगा। Bringing freedom from the cycle of birth and death, तो ये जन्म मृत्यु का जो चक्र है इससे हमको मुक्ति मिल जाएगा अगर हम अपने इच्छाओं पे काबू पा लेते हैं और निर्वाणा को अटेंड कर लेते हैं तब, ठीक है।
अब देखते हैं गौतम बुद्धा के बारे में। इनका जन्म हुआ 563 बीसी में और इनका डेथ होता है 483 बीसी में। बर्थ प्लेस कहाँ पर था? तो लुम्बिनी, कहाँ पे? लुम्बिनी, जो कि कैपिटल ऑफ शाक्य रिपब्लिक था, ठीक है। अगर हम टीचर्स की बात करें तो अलारा काम, अलारा कलामा एंड उद्रक रामपुत्रा, अलारा कलामा एंड उद्रक रामपुत्रा, तो दो टीचर थे अलारा कामा और उद्रक रामपुत्रा, किसके? बुद्धिस्ट के, गौतम बुद्ध के। अगर हम बात करें इनलाइटमेंट अटेंड करने की, तो at the age of 33, 33 साल की उम्र में under peepal tree at Uruvela, Bodh Gaya में जगह है, पीपल ट्री के नीचे 33 साल की उम्र में इनको क्या मिलता है? इनलाइटमेंट मिलता है on the banks of river Niranjana, जो प्रेजेंट डे फाल्गु नदी के नाम से जाना जाता है। अगर हम बात करें फर्स्ट सरमन की या फर्स्ट टीचिंग की बात करें तो ये गौतम बुद्ध ने दिया कहाँ पे? सारनाथ में दिया, डियर पार्क में, ऑन धर्म चक्र परिवर्तन पे, टू फाइव डिसाइपल्स, इनके पांच शिष्य आए हुए थे, उन पांच लोगों को अपना पहला सरमन दिया, पहला, अ, टीचिंग्स दिया, इंक्लूडिंग जो पांच डिसाइपल्स थे उनमें से एक महाकश्यपा, इनका पहला डिसाइपल था महाकश्यप। महापरिनिर्वाणा क्या होता है? तो death at Kushinagar at the age of 80, तो 80 साल की उम्र में कुशीनगर में इन्हें डेथ हो जाता है और इस, अ, घटना को क्या कहा गया है? महापरिनिर्वाणा, ठीक है। कुछ लिटरेरी सोर्सेज जो हम देखेंगे buddhism में, एक तो है सियोलोनीज क्रॉनिकल्स जो श्रीलंकन क्रॉनिकल्स था, महावंशा बाय the Mahanama, Mahanama के द्वारा महावंशा लिखा हुआ है, दीपवंशा लिखा हुआ है, दीपवंशा एंड अत्कथा कथा बाय वटगामिनी, तो वटगामिनी ने क्या लिखा है? दीपवंशा एंड अट्टकथा, और महानामा ने लिखा है महावंशा। तो ये क्या है? सियोलोनीज क्रॉनिकल्स है, श्रीलंकन, सियोलोनीज का मतलब क्या हो गया? श्रीलंकन कुछ लिटरेरी सोर्स है, महावंशा एंड दीपवंशा, दो याद रखिएगा, और एक अट्टकथा। कुछ तिब्बतन क्रॉनिकल्स भी है, जैसे कि, अ, दिव्यानंद कालचक्र, ठीक है, क्या है? दिव्य वंदना कालचक्र, दिव्य वंदना कालचक्र, ये क्या है? तिब्बतन क्रॉनिकल्स है। तो ठीक है, आगे कुछ और भी है, एक है त्रिपिटका, मतलब three baskets of Buddhist scripture. तो बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर के तीन बास्केट है, थ्री पिटाका, एक है सुत्त पिटाका, विनय पिटाका एंड अभिधम्म पिटाका। अगर बात करें सुत्त पिटाका में क्या लिखा हुआ है, तो ये इसमें लिखा हुआ है सूत्र related to Buddha and companion, तो बुद्धा और कंपेनियन के बारे में लिखा हुआ है। विनय पिटाका में क्या लिखा हुआ है? मोनास्टिक रूल्स के बारे में जिक्र है। और अभिधम्म पिटाका में क्या लिखा हुआ है? Doctrine and philosophy of Buddhism लिखा हुआ है।
ठीक है, फिर क्या है, तो सुत्त पिटाका, विनय पिटाका और अभिधम्म पिटाका। सुत्त में लिखा हुआ है, सूत्र लिखा हुआ है, विनय पिटाका में लिखा हुआ है, मोनास्टिक रूल्स लिखा हुआ है, और अभिधम्म पिटाका में लिखा हुआ है doctrine and philosophy of Buddhism लिखा हुआ है। अगर हम बात करें जातका फॉक लोर की, फॉकलोर, जातका फॉकलोर मतलब क्या हो गया, stories related to birth of Buddha. Buddha से सम, के जन्म से संबंधित जो कहानियाँ हैं ये सब लिखा हुआ है कहाँ पे, जातका फॉकलोर में। In Chinese they are called सडोक। Chinese में इस कहानियों कहा जाता है सडोक कहा जाता है। ठीक है, मिलिंद पन्हा, मिलिंद पन्हा ये क्या है, ये बेसिकली क्या है, यहाँ पे questions of Milind that is Greek king Menander and answers of Buddhist monk Nagsen. तो मिएंडर और नागसेन की जो बातचीत है, मिएंडर कौन थे, इसी को मिलिंद भी कहा गया है, ग्रीक के राजा थे मिएंडर और बुद्धिस्ट मॉन्क थे नागसेन। तो सवाल पूछते हैं मिएंडर और बुद्धिस्ट मॉन्क नागसेन जवाब देते हैं। तो इनकी जो चर्चाएँ हैं, इनकी जो बातचीत है, इन किताब में लिखा गया है जिसका नाम है मिलिंद पन्हा। तो ये सारे लिटरेरी सोर्सेस है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट है जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है बुद्धिस्ट रिलीजन के बारे में। अगर हम बात करें three jewels of Buddhism, Triratna, यहाँ पे था त्रिपिटाका, सुत्त, विन, विनय पिटाका और अभिधम्म पिटाका। यहाँ पे तीन रत्न है, थ्री ज्वेल्स ऑफ Buddhism. एक तो है पहला है बुद्धा, धर्मा और संघ। बुद्धा, धर्मा, संघ। बुद्धा मतलब फाउंडर, टीचर हो गया, धम्म मतलब टीचिंग्स एंड संघ मतलब ऑर्डर ऑफ बुद्धिस्ट मॉन्क। जो बुद्धिस्ट मॉन्क हुआ करते थे उसका क्या ऑर्डर होगा, संघ, ठीक है, ग्रुप। तो बुद्ध धर्म, बुद्ध धम्म संघ, ये क्या हो गया, थ्री ज्वेल्स ऑफ Buddhism हो गया। अब कुछ देखते हैं great great events of Buddhist Buddha life. Buddha life के जो ग्रेट इवेंट्स हुए हैं उसको देखते हैं और क्या कौन कौन सा सिंबल से वो रिप्रेजेंट किए जाते हैं। एक पहला है अवक्रांति, कंसेप्शन और डिसेंट। जब उनकी माता कंसीव करती है, कंसेप्शन और डिसेंट, अवक्रांति कहा गया है इस इवेंट को। और सिंबल्स क्या है, सिंबल क्या है, ये है वाइट एलिफेंट से रिप्रेजेंट किया गया है। जाति, बर्थ, बर्थ जो घटना मतलब जो इवेंट हुआ ये आपका लोटस एंड बुल से रिप्रेजेंट किया गया है। महाअभिनिष्क्रमणा, जो ग्रेट रिनाउंसिएशन, जो ग्रेट त्याग किया गया भगवान बुद्ध के द्वारा अपने राज का, तो इस घटना को कहते हैं, इस इवेंट को कहते हैं महाअभिनिष्क्रमणा और इसको रिप्रेजेंट किया है हॉर्स से। निर्वाणा, संबोधि, इनलाइटमेंट जो मिला उनको, ज्ञान की जो प्राप्ति हुई पीपल ट्री के नीचे तैंतीस साल की उम्र में, ये हुआ कहाँ पे, बोधि ट्री में। कहाँ पे, बोधि ट्री में हुआ। धर्म चक्र परिवर्तन जो पहला सरमन दिया है उन्होंने, ये कहाँ पे दिया, सारनाथ में दिया और इसको रिप्रेजेंट किया गया सिंबल से, व्हील से।
जो महापरिनिर्वाण डेथ हुआ उनका, इसको रिप्रेजेंट किया है स्तूपा से। तो white elephant, lotus and bill, bull, horse, Bodhi tree, wheel and stupa. तो ये सब अलग अलग इवेंट हैं इनके लाइफ से संबंधित और ये सिम्बॉल्स है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइव टीचिंग्स ऑफ बुद्धा, जो पंचशील कहा गया है बुद्धा के पांच टीचिंग्स। पहला नो किलिंग, ठीक है, रिस्पेक्ट ऑफ लाइफ, मारना नहीं है, अहिंसा कहा गया, respect of life. Abstention from theft, चोरी नहीं करना है, अस्त्याय, ठीक है। अब्सटेंशन फ्रॉम सेक्सुअल मिसकंडक्ट, ब्रह्मचर्य। अब्सटेंशन फ्रॉम फॉल्सहुड, झूठ नहीं बोलना है, और एब्सटेंशन फ्रॉम इंटॉक्सिकेशन, ठीक है, तो कोई शराब मदिरा वगैरह नहीं पीना। तो पांच टीचिंग्स था, ठीक है। तो ये पांच टीचिंग है बुद्धा की। पंचशील भी कहा गया है, no killing that is respect for life, abstention from theft, abstention from sexual misconduct नहीं करना है, थेफ्ट से बचना है, ठीक है, फॉल्सहुड्स नहीं करना है और इंटॉक्सिकेशन भी नहीं करना है, इन सबसे बच के रहना है। चार नोबल ट्रुथ, जो चार आर्य सत्य बताए गए BUDDHISM में। पहला ये कि world is full of sorrow and misery, world जो है, दुनिया जो है दुखों से भरा हुआ है, मतलब सभी हर के ज़िंदगी में दुख है, जिसे कहा गया सबम दुखम। क्या कहा गया? सबम दुखम। फिर दूसरा तो सत्य क्या है कि desire is a root cause of sorrow. एक ये सत्य ये भी है कि जो दुख है, दुख का बहुत बड़ा कारण ये है डिज़ायर, इच्छा, ठीक है। इसे कहा गया प्रत्यय संपुत्पदा, प्रत्यय संपुत्पदा। तो सबम दुखम, दुख हर जगह है, सभी के पास दुख है। दुख का कारण क्या है? तो इच्छा, डिज़ायर है, प्रत्यय समुत्पदा है। तीसरा सत्य यह है डिज़ायर कैन बी कंकर्ड। तो क्या डिज़ायर जो लोगों की इच्छाएं हैं क्या उसे कंकर किया जा सकता है? तो ये भी सत्य है। एक सत्य ये भी है कि डिज़ायर जो होती है, उत्पन्न होती है इंसान के अंदर, उस, उस पर आदमी चाहे तो उस पर कब्जा कर सकता है, उस पर जीत सकता है, मतलब दुख निरोध। तो सबम दुखम प्रत्यय समुत्पदा दुखा निरोध, तो दुख का निरोध भी है। तो तीन सत्य ये हो गया। जो चौथा सत्य है desire can be conquered by following Ashtangika Marg. तो भाई डिज़ायर को कंकर करने का, जीतने का क्या रास्ता है? वो रास्ता है अष्टांगिका मार्ग। आठ मार्ग बताया उन्होंने, अष्टांगिका मार्ग, उससे आप अपने इच्छाओं पे जीत पा सकते हैं और अपने दुख को ख़त्म कर सकते हैं। तो ये चार आर्य सत्य है BUDDHISM में, ठीक है। ये अष्टांगिका मार्ग क्या है? Eight fold path. The path consist of various interconnected activities related to knowledge, conduct and meditative practice. तो जो आठ रास्ते उन्होंने बताए वो एक्चुअली क्या है? इंटरकनेक्टेड एक्टिविटीज़ है। किससे संबंधित? नॉलेज से, कंडक्ट से और मेडिटेटिव प्रैक्टिसेस से। जैसे कि क्या क्या है आठ मार्ग?
राइट व्यू है, राइट इंटेंशन है, राइट स्पीच है, राइट एक्शन है, राइट लाइवलीहुड है, राइट माइंडफुलनेस है, राइट एफर्ट है, राइट कंसंट्रेशन है। तो ये आठ मार्ग आदमी अगर फॉलो करे, आठ एक्टिविटीज़ करे तो उसका क्या होगा, डिज़ायर पे कंट्रोल आ जाएगा और जहाँ पे इच्छा पे कंट्रोल आ गया तो दुख खत्म हो जाएगा। ठीक है। थ्री पिटाका, ये क्या है? थ्री बास्केट हमने ऊपर देखा भी था। विनय पिटाका, एक है सुत्त पिटाका, विनय और अभिधम्म पिटाका। अगर पहला बात करें विनय पिटाका की, तो ये क्या है? डिसिप्लिन डिस्कोर्स है। Consist of rules and conduct, rules of conduct and discipline applicable to monastic life of the monks and nuns. तो जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स एंड नन्स होंगे, उनकी जो मोनास्टिक लाइफ होगी, जो संन्यास वाला उनका जीवन होगा, उसमें क्या-क्या उनको रूल्स फॉलो करने हैं, क्या-क्या डिसिप्लिन फॉलो करना है, वो सारी बातें लिखी गई, लिखी गई है विनय पिटाका में। तो रूल्स ऑफ मोनास्टिक लाइफ लिखा हुआ है विनय पिटाका में। ठीक है। सुत्त पिटाका में क्या लिखा हुआ? Sutta Pitaka basket of discourse consist of the main teaching of Dhamma of Buddha. तो बुद्धा के जो धम्म है या टीचिंग है, टीचिंग के बारे में लिखा हुआ है सुत्त पिटाका में। It is divided into five निकाय और कलेक्शन। यहाँ पे पांच निकाय में बांटा गया है। पहला हो गया दीघ निकाय, मध्यम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय और खुद्दक निकाय। तो पांच निकाय हैं सुत्त पिटाका के अंदर। अभिधम्म पिटाका क्या बोल रहा है? Abhidhamma Pitaka basket of higher teachings is the philosophical analysis है and systematization of teachings and the scholarly activity of monks. तो मॉन्क का, मॉन्क्स का जो स्कॉलरली एक्टिविटीज़ है या टीचिंग्स है, उन सभी को आ, उसको फिलोसफिकली एनालाइज करके सारा तरीका, मतलब उस टीचिंग्स को बेसिकली लिखा गया है अभिधम्म पिटाका में ही। ठीक है। मॉन्क्स के टीचिंग्स या उनके एक्टिविटीज़ के बारे में लिखा हुआ है अभिधम्म पिटाका में। Other important Buddhist text include Divyavadana, Dipavamsa, Mahavamsa, Milinda Panha, जो हमने ऊपर ऑलरेडी देख चुके हैं। ठीक है। बुद्धिस्ट संघ एंड इट्स फीचर्स देखते हैं। The oldest prayer place in history where slaves, insolvents and diseased were not allowed. सबसे ओल्डेस्ट प्रेयर प्लेस था इन हिस्ट्री में जहाँ पे slave, insolvents and diseased were allowed नहीं किया गया था बुद्धिस्ट के संघ में। There were sixty four types of crime called pathi mokshas which were prohibited. तो चौंसठ तरह के क्राइम्स थे जिसे कहा गया पथी मोक्षास, जो प्रोहिबिट किए गए थे। Women were also allowed to join, बाद में वेमेन को भी अलाउड कर दिया गया था ज्वाइन करने का उसमें। साड़ी पुत्र, सरीपुत्ता, मोगलाना, आनंद, कसप, कसप एंड उपाली, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट क्या थे, डिसाइपल्स थे बुद्ध के। Kings like Prasenjit of Kosala and Bimbisara and Ajatashatru of Magadha accepted his doctrines and become his disciples. जो बुद्धा के, जैसे कि कुछ किंग्स जैसे कि कोसाला के प्रसेनजीत हो गए एंड मगध के बिंबिसारा और अजातशत्रु, वो क्या करते हैं, बुद्ध के डॉक्ट्रिन्स को एक्सेप्ट करते हैं और उसके डिसाइपल बन जाते हैं।
He visited places like Banaras, Banaras जाते हैं, राजगिरी, श्रावस्ती, वैशाली, नालंदा, पाटलिग्राम, तो ये सब ये विजिट करते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट स्कॉलर को देखें तो Moggaliputta Tissa, Moggaliputta Tissa launched Ashoka's Dhamma campaign. तो अशोका का जो धम्म कैंपेन था ये किसने लॉन्च किया था? मोगली पुट्टा तिस्सा ने लॉन्च किया था। अश्वघोष कौन है? बुद्धिस्ट स्कॉलर थे। Write Buddha Charita and Sanskrit drama Sariputra Prakarana, मतलब सरीपुत्र द डिसाइपल ऑफ बुद्धा थे, तो सरीपुत्र प्राकरना संस्कृत ड्रामा इन्होंने लिखा था और बुद्ध चरिता लिखा गया किसके द्वारा? अश्वघोष के द्वारा। अगर बात करें नागार्जुना, नागार्जुना ने क्या किया था? Founded Madhyamik school of Mahayana Buddhism. तो महायान BUDDHISM का जो माध्यमिक स्कूल था ये फाउंड किया गया। एंड गेव थ्योरी ऑफ शून्यवाद, शून्यवाद इम्प्टीनेस का थ्योरी दिया किसी नागार्जुन ने। एंड इम्पोर्टेंट वर्क इंक्लूड्स, uh, मूलम अध्यम करिका, मध्यम करिका, मूल मध्यम करिका, मध्यमका करिका, ये इंपॉर्टेंट का वर्क था किसका? नागार्जुना का। बुद्ध घोष की बात करें तो most important commentator of Theravada important work is Visuddhimagga, Visuddhimagga. ठीक है, तो एक थेरवाद पे इंपॉर्टेंट इस पर कमेंट्री किया गया विशुद्धि मग्गा के नाम से, किसने किया? बुद्ध घोष ने। धर्मकीर्ति की बात करें तो teacher at Nalanda called as Kant of India. तो इंडिया का कांत किसे कहा गया है? धर्मकीर्ति को। ये नालंदा में टीचर थे और बुद्धिस्ट स्कॉलर भी थे। दिन्नागा की बात करें, दिन्नाग की बात करें, the last mighty intellectual of the fifth century, also well known as the founder of the Buddhist logic. तो बुद्धिस्ट लॉजिक के फाउंडर भी थे कौन? दिन्नागा। असंग एंड वसुबंधु दो भाई थे, true brothers, brothers who flourished in Punjab region in fourth century C, fourth century C में पंजाब रीजन में काफ़ी फ्लरिश किए। Asanga was most important teacher of Yogacara और विज्ञवाद स्कूल, जो विज्ञवाद स्कूल था फाउंड किया गया था उनके गुरु मैत्रेय नाथ के द्वारा, उसके काफ़ी इंपॉर्टेंट टीचर थे Asanga. Vasubandhu's greatest work Abhidhamma, Abhidharma Moksha, Abhidharma Kosha, Abhidharma Kosha is still considered important encyclopedia of Buddhism. तो BUDDHISM का एक इंपॉर्टेंट इंसाइक्लोपीडिया था क्या? अभिधर्म कोशा। किसने लिखा था? वसुबंधु ने। कहाँ पे? पंजाब रीजन में। असंगा एंड वसुबंधु दोनों भाई थे। अगर हम बात करें बोधिसत्वा की, तो in Mahayana Buddhism Bodhisattva is a person who has attain enlightenment. तो महायान, अ, सेक्टर में, सेक्शन में जो BUDDHISM के अंदर था, अ, BUDDHISM बोधिसत्वा उन लोगों को कहा गया है who has attained enlightenment but has delayed his nirvana, जिन्होंने इनलाइटमेंट ज्ञान की प्राप्ति हो गई है बट निर्वाणा नहीं मिला है अभी तक, मतलब साइकिल ऑफ बर्थ और रिवर्थ से मुक्ति नहीं मिला है, लेकिन उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई है बस। तो वो लोग बोधिसत्व कहलाते हैं। और ये लोग क्या करेंगे, हेल्प करेंगे, अपने निर्वाणा को डिले कर दिया है। क्यों? To help others attain enlightenment, ताकि दूसरों को भी इनलाइटमेंट मिल सके, इसलिए वो निर्वाणा अटेन नहीं कर रहे हैं, मतलब cycle of birth and rebirth से वो मुक्ति उनको नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं ले रहे हैं? क्योंकि वो दूसरों को भी हेल्प करना चाहते हैं इनलाइटमेंट दिलाने में, इसलिए उसको कहा गया Bodhisattva. It is similar to the concept of incarnation in the Hindu mythology. ठीक है, तो हिंदू माइथोलॉजी में जैसे इनकारनेशन होता है उसी तरह से कंसेप्ट है बोधिसत्वा का भी। Bodhisattvas are common figures in Buddhist literature and art, तो काफ़ी कॉमन फिगर है बुद्धिस्ट के लिटरेचर और आर्ट में। एक बोधिसत्वा है मैत्रेय। अगर इसका ट्रेट देखें तो ये future Buddha and earliest Bodhisattva है, also known as Ajit Bodhisattva. तो अजीत बोधिसत्वा किसे कहा गया है? मैत्रेय को कहा गया है। Holds a water phial in his left hand, तो अपने लेफ्ट हैंड में क्या होल्ड करते हैं? वाटर फील होल्ड करके रखे हुए हैं ये। Popular laughing Buddha is claimed to be an incarnation of Maitreya. तो मैत्रेय का ही इनकारनेशन है, जो पॉपुलर लाफिंग बुद्धा है वो इसी का इनकारनेशन है, मैत्रेय बोधिसत्वा का ही इनकारनेशन है। ठीक है, सामंतभद्र, सामंतभद्र ये क्या है? यूनिवर्सल बोधिसत्वा है, एसोसिएटेड विद the meditation. तो इसका संबंध किससे है? तो मेडिटेशन से इसका संबंध है। मैनिफेस्टेशन is action. ठीक है, वज्रपाणी, वज्रपाणी भी क्या है? बोधिसत्वा है। लाइक इंद्र होल्ड्स थंडरबोल्ट, जैसे कि, जैसे कि इंद्र की तरह है, जैसे कि थंडरबोल्ट वो होल्ड किए हुए पावर को दिखाता है। Depicted as one of the three protective deities around Buddha. तो बुद्धा के अराउंड जो तीन पावरफुल प्रोटेक्टिव डिटीज़ है उसको डिपेक्ट किया गया है। बाकी दो कौन है? तो बाकी दो है मंजूश्री एंड अवलो अवलोकितेश्वरा, लोकितेश्वरा, लोकितेश्वरा। ठीक है, अवलोकितेश्वरा और मंजूश्री दूसरा है। अगर बात करें अवलोकितेश्वरा, ये क्या है? काइंड हार्टेड बोधिसत्वा है and manifest Buddha's compassion. Buddha के कंपैशन को ये दिखाता है। क्या दिखाता है? बुद्धा के कंपैशन को ये रिप्रेजेंट करता है अवलोकितेश्वरा। अगर बात करें क्षितिगर्भ, क्षितिगर्भ guardian of purgatories and children. ठीक है, तो ये गार्जियन के रूप में दिखाया गया है क्षितिगर्भा को। बोधिसत्वा ऑफ हेल बींग्स और अर्थ इमोर्टल बींग्स। ठीक है, बुद्धा ऑफ हेवन किसे कहा गया है? ये कहा गया अमिताभ को। सद परिभूत, सद परिभूत मैनिफेस्ट नेवर डिस्पैरेजिंग स्पिरिट। तो कभी स्पिरिट डिस्पैरेज होने वाला उसको मैंने दिखाया गया है बुद्धा को यहाँ पे।
Manjushri Bodhisattva stimulated of understanding and he holds book describing ten paramitas. तो क्या है, अंडरस्टैंडिंग को स्टिमुलेट करने वाली समझ को, अंडरस्टैंडिंग को, और यहाँ पे दस परमितास का बुक होल्ड की, आ, की हुई है Manjushri. Depicts male Bodhisattva wielding flaming sword in his left hand. तो मेल बोधिसत्वा को डिपिक्ट किया गया है मंजूश्री के द्वारा, wielding flaming sword in left hand. Left hand में क्या है, फ्लेमिंग स्वॉर्ड है, ठीक है, तलवार है एक। आकाश गर्भ, he is boundless as a space. तो आकाश गर्भ जो बोधिसत्वा है, ही इज बाउंडलेस, कोई इसका बाउंड्री नहीं है जैसे कि स्पेस होता है। मैनिफेस्टेशन ऑफ विस्डम, तो यहाँ विस्डम को रिप्रेजेंट करने के लिए ये है, ये रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये कुछ बोधिसत्वा है और कुछ उसके ट्रेट्स है, तो इसमें से ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं बुद्धिस्ट काउंसिल, जो चार काउंसिल हुआ था, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, ठीक है। जो पहला काउंसिल हुआ था कब हुआ था, फोर एटी थ्री बीसी में, जब इनका डेथ हुआ था, मतलब महापरिनिर्वाण अटेंड किया था, तो वह उस टाइम उसी साल ये पहला काउंसिल किया गया। कहाँ पे किया गया, तो सत्यपानी केव एट राजगिरी। तो राजगिरी में सत्यपानी केव है, राजगिरी में सत-, सत्यपानी केव है, वहाँ पे अटेंड हुआ था पहला बुद्धिस्ट काउंसिल। चेयरमैन कौन था इसमें, तो महाकश्यप। चेयरमैन कौन था पहला में, महाकश्यप था, और सत्यपानी केव राजगिरी में किया गया था। पैट्रन किंग उस टाइम कौन थे, तो अजात शत्रु, हरियाणा की डायनेस्टी, ठीक है। तो हरियंका डायनेस्टी के टाइम, अजात शत्रु के टाइम में पहला काउंसिल किया गया था फोर एटी थ्री बीसी में। अगर हम आउटकम देखें तो it was held soon after the Mahaparinirvana of the Buddha. तो बुद्धा के परिनिर्वाणा के तुरंत बाद ये हुआ पहला Buddhist council. The council was held with the purpose of preserving, preserving, preserving Buddha's teaching. जो शुद्ध था, बुद्धा का टीचिंग था, उसको प्रिजर्व करने के लिए, बचाने के लिए ये काउंसिल किया गया था। एंड रूल्स फॉर डिसाइपल्स, ठीक है, डिसाइपल्स के लिए रूल बनाने के लिए। During this council the teaching of Buddha were divided into three pitakas. और इसी में जो बुद्धा का टीचिंग था तीन, अ, पिटाका में बांटा गया, ठीक है। Compilation of Sutta Pitaka and Vinaya Pitaka by Upali. तो सुत्त पिटाका और विनय पिटाका उपाली के द्वारा किया गया कंपाइलेशन। फिर लगभग सौ साल बाद थ्री एटी थ्री बीसी में दूसरा काउंसिल होता है। उस टाइम वेन्यू कहाँ था, वैशाली। तो पहला राजगीर, राजगीर, उसके बाद वैशाली। और चेयरमैन पहला का था महाकश्यप, दूसरा का था सबकामी। पैट्रन किंग उस टाइम काला अशोक। तो हरियंका के बाद शिशुनाग आ चुका था, तो काला अशोक आ चुका था। यहाँ पे अगर आउटकम देखें तो divide in Sthavira scenes and Mahasanghika. तो अस्थाविरा सीन्स और यहाँ पे एक डिवीजन हुआ बुद्धिस्ट में, बुद्धिस्ट के बीच में अस्थाविरा और महासंघिका के बीच में, ठीक है। जो तीसरा आपका है थर्ड काउंसिल हुआ कब, कहाँ, टू फिफ्टी बी सी में, कहाँ पे? पाटलिपुत्रा। तो Rajgir, Vaishali, Pataliputra, four eighty three B C, three eighty three B C and two fifty B C. यहाँ महाकश्यपा, महाकश्यपा सबकामी चेयरमैन, और यहाँ पे मोगली पुट्टा तिस्सा। अगर हम बात करें किंग की तो अजातशत्रु हरियंका डायनेस्टी, काला अशोक शिशुनाग डायनेस्टी और अशोका मौर्य डायनेस्टी। ठीक है, कंपाइलेशन ऑफ अभिधम्म पिटका किया गया यहाँ पे। पहले काउंसिल में सुत्त और विनय पिटका को कंपाइल कर लिया गया था। थर्ड काउंसिल में जाके अभिधम्म पिटका को ये किया गया, कंपाइल किया गया। Decision to send missionary to various parts of the world, यहीं पे डिसीजन लिया गया कि अलग-अलग दुनिया में, वर्ल्ड के हिस्से में क्या भेजेंगे, मिशनरी भेजेंगे इसको प्रीच करने के लिए। फोर्थ जो हुआ आपका 98 एडी में, कब हुआ? कश्मीर में हुआ। तो राजगीर, वैशाली, पाटलिपुत्र और कश्मीर, और इसके थे आपका वसुमित्र और अश्वघोष। किंग कौन था? तो कनिष्क, कुषाणा एम्पायर के। यहाँ पे क्या हुआ? तो कंपाइलेशन ऑफ महा, महाविभाषा सूत्र, महाविभाषा सूत्र को कंपाइल किया गया। Division of Buddhism into Hinayana and Mahayana, तो हीनयान और महायान में बांटा गया इसको। Abhidhamma text were translated from Prakrit to Sanskrit, और अभिधम्म टेक्स्ट को क्या किया गया? ट्रांसलेशन किया गया फ्रॉम प्राकृत टू संस्कृत। ठीक है। Did you know धन्य, Dhanyakataka flourished as permanent Buddhist centre under the Mahasanghika. तो महासंघिका के अंदर में धन्य काटका फ्लोरिश हुआ एक इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट सेंटर के रूप में। It is a small town in Andhra Pradesh, ये कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में छोटा सा टाउन है। In southern south eastern India, south eastern India में नियर प्रेजेंट डे अमरावती के पास, where Shakya Muni Buddha taught the heart essence form of the Kalachakra Dharma to the Shambhala king, जहाँ पे, आ, संभाला किंग्स को, आ, जो शाक्य मुनि बुद्धा थे वो टीच कर रहे थे, पढ़ा रहे थे क्या? कालचक्र धर्म के हार्ट एसेंस फॉर्म्स को, फॉर्म को। ठीक है, तो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ठीक है, तो हमने देखा BUDDHISM के बारे में, तो ये काउंसिल देख लिया, बोधि, बोधिसत्वा के बारे में स्टडी कर लिया, कुछ इंपॉर्टेंट, अ, कुछ स्कॉलर्स देख लिया, संघ के बारे में समझा और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लिए आपका बुद्धा के बारे में। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे आगे के पोर्शन जो भी है, मेजर स्कूल्स ऑफ BUDDHISM है, महायान BUDDHISM, हीनयान BUDDHISM वगैरह जो भी है आगे हम देख लेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, thank you very much.